Hello everyone, welcome to my channel. So friends, आज की वीडियो में नए लोग शुरू से सीखेंगे पटियाला Salwar की कटिंग स्टिचिंग बहुत ही आसान तरीके से step by step. So guys, video को अच्छे से समझने के लिए एंड तक ज़रूर देखें, कहीं भी स्किप ना करें ताकि एक एक चीज़ आपको क्लियरली समझ आ जाए। एंड इस कुर्ती के साथ मैंने डिज़ाइनर कुर्ती बनाई है जिस पे इस तरह से लेस लगाकर बीड्स लगाए हैं। सो, इसकी डिटेल वीडियो मैंने अपने सेकंड चैनल जैदी ट्यूटोरियल पर पोस्ट कर दी है। सो, कुर्ती का वीडियो आपको इसी वीडियो के first pin comment, description box और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। सो, कुर्ती की वीडियो में मैंने बीड्स पंचिंग मशीन के बारे में भी डिटेल में बताया है कि वो आपको कहाँ से मिलेगी और कितने में मिलेगी। अब बात करते हैं आज की वीडियो के बारे में। तो इस Salwar के बारे में अपने साइज़ के अकॉर्डिंग आपको कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूँगी। और कोई चीज़ आपको समझ नहीं आई है तो वो भी आप पूछ सकते हैं। तो देखिए, ये Salwar बनाने के लिए हमने यहाँ पर ये तीन मीटर सिंघाई फैब्रिक लिया है। तो फैब्रिक तो आप अपनी पसंद से कोई भी ले सकते हैं पटियाला Salwar बनाने के लिए। Salwar का मेजरमेंट कुछ इस तरह से रहेगा। तो मेरी Salwar का जो लेंथ है वो अड़तीस इंच है। तो लेंथ आप थोड़ा बहुत अपने हिसाब से कम ज़्यादा करना चाहते हैं तो कर लीजिए। तो देखिए, इस तरह से फैब्रिक ले लिया है। अब हम इसको ओपन कर लेते हैं। इसके बाद किनारे वाली साइड से कपड़े को हमने मिला लेना है। तो सबसे पहले हम अपनी Salwar का पार्ट कट करेंगे, यानी पाँचे। तो इसके लिए हमने यहाँ से छः इंच ऊपर की तरफ निकाल दिया है, यानी छः इंच की मैं बेल्ट बना रही हूँ। अगर आप सात इंच की बेल्ट बना रहे हैं तो आपको सात इंच ऊपर की तरफ निकालना होगा। इसके बाद हम अपनी Salwar की रेडी लेंथ देखेंगे कितनी चाहिए। तो जितनी भी आपको रेडी लेंथ चाहिए उस पर मार्क कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं अड़तीस इंच की लेंथ पर Salwar रेडी करूँगी। तो यहाँ पर मैंने अड़तीस इंच पर मार्क किया। इसके बाद हम इसमें एक इंच और प्लस कर लेंगे मार्जिन के लिए। तो आधा इंच हमारा नीचे से मोरी की तरफ सिलेगा और आधा इंच बेल्ट से जॉइंट करने में चला जाएगा। तो एक इंच हमारा मार्जिन हो गया। अब ये हमारा थर्टी थ्री इंच हो गया है। तो थर्टी थ्री इंच को हम आगे फॉलो करते हुए मार्क करते जाएंगे। इसके बाद हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। तो सबसे पहले तीन मीटर फैब्रिक में से हमने तैंतीस इंच की लेंथ पर Salwar के पाँचों की लेंथ इस तरह से निकाल लेनी है। इसके बाद देखिए, खुली वाली साइड जो है वो मेरी तरफ है। तो यहाँ से हम कपड़े को फोर फोल्ड करेंगे और जो चौड़ाई है वो हम अपनी मोरी के हिसाब से लेंगे। जितनी भी आपको रेडी मोरी चाहिए उतना ही मार्क करना है। जैसे तेरह इंच की गोलाई यानी हाफ में साढ़े छः इंच पर मैंने मार्क करके कपड़े को इस तरह से कट कर लिया है। तो साढ़े छः इंच चौड़ा हमारा ये पहुंचा रहेगा तैयार। इसके बाद ये आगे की तरफ से जो फैब्रिक बचा है इसमें से हम बेल्ट निकालेंगे। तो बेल्ट की जो लंबाई है वो मैं नौ इंच रखूँगी और चौड़ाई जो है वो चौबीस इंच रखूँगी। तो देखिए, यहाँ पर मेरा थोड़ा सा फैब्रिक बेल्ट की लंबाई में कम पड़ रहा है। तो छः इंच की हमें रेडी चाहिए, आधा इंच का मैंने ऊपर निशान लगा दिया है और यहाँ पर कम हो रहा है। तो हमने क्या करना है, पहले हम अपनी Salwar की चौड़ाई इस तरह से ले लेंगे। तो मैं चौबीस इंच ले रही हूँ, फोर्टी हिप है इसलिए मैं चौबीस इंच ले रही हूँ। इसके बाद देखिए, ये हमारा ट्वेंटी थ्री इंच पर रेडी हो जाएगी बेल्ट। अब चौबीस इंच पर हमने इसको कट कर लेना है।
अब देखिए जो ये जो फैब्रिक बचा है ये मैं रुमाली के लिए यूज़ करूँगी और यहाँ पर जो है थोड़ा सा जॉइंट आएगा लगभग दो इंच का, इसको नौ इंच की लेंथ पर रखना है मुझे। तो किसी भी एक साइड में हम जॉइंट डाल लेंगे। तो इस तरह से दो इंच फैब्रिक यहाँ पर हमने जॉइंट कर लेना है और ये हमारी बेल्ट हो जाएगी। अब Salwar के लिए कलियाँ कट करने के लिए हम अपनी पौंचों की लंबाई देख लेंगे। तो पौंचों की जो लंबाई है वो मैंने थर्टी थ्री इंच ली है। तो ये हमें याद रखना है क्योंकि इतनी ही लंबाई हम कलियों की लेंगे। अब देखिए जितना भी हमारा कपड़ा बचा है तीन मीटर में से, तो दो मीटर से थोड़ा सा एक्स्ट्रा है, तो इसको हम डबल फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। डबल फोल्ड करने के बाद इसकी जो लंबाई है वो साढ़े इकतालीस इंच है, तो दो मीटर से थोड़ा सा ही एक्स्ट्रा है क्योंकि मेरे पास ये पूरा तीन मीटर फैब्रिक नहीं था। और ये जो इसकी चौड़ाई है ये चवालीस इंच है, तो अरज़ भी इसका ज़्यादा नहीं है। अगर आप साठ इंच के अरज़ में तीन मीटर की पटियाला Salwar बनाएंगे तो आपके घूम जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। अब देखिए हमने अपनी Salwar के जो पाँचे थे उनकी ही लेंथ के बराबर ही कलियों की लेंथ लेनी है, तो मैंने तैंतीस इंच पर इसके मार्क कर लिए हैं। इसके बाद ऊपर की तरफ ये साढ़े आठ इंच बचा है, तो ये हमारा क्रॉच होगा, यानी ये हमारा आसन है। आसन की लंबाई हम आगे बढ़ाएंगे। अब यहाँ से आगे की तरफ हम दो इंच का मार्क करेंगे इस तरह से। इसके बाद देखिए हमने जिस साइड में ये कली का मार्क किया है, अब उसके अपोजिट साइड में हम दूसरी कली का मार्क करेंगे, यानी तैंतीस इंच की ये साइड ली है हमने, तो तैंतीस इंच ही हम ये वाली साइड लेंगे इस तरह से। तो दोनों कलियां अपोजिट साइड में आएंगी। ये देखिए इस साइड से भी मैंने तैंतीस इंच की लंबाई ली है कली की यहाँ तक। इसके बाद आगे की तरफ हमने दो इंच का मार्क किया है और ऊपर की तरफ ये हमारा साढ़े आठ इंच का क्रॉच है। तो जैसा हमने उस साइड में किया है वैसा ही हमने इस साइड में किया है, बट इसकी जो साइड है वो अपोजिट कर दी है। तो अब ये वाले मार्क को हमने वहाँ इंची टेप रखकर इस तरह से मिलाना होगा। तो इंची टेप आप ध्यान से देखिए हम किस पॉइंट पर रख रहे हैं, जहां हमारा दो इंच का मार्क ख़त्म हो रहा है। दोनों साइड में हमने तिरछा करके इस तरह से इंची टेप रखा। मार्क करने के बाद अब हमने इसकी कटिंग कर देनी है। सो गाइज़ उम्मीद करूँगी आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अब तक आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा और वीडियो को एंड तक बने रहें। तो देखिए यहाँ से हमारी जो दो कलियाँ हैं ये जुड़ी हुई हैं, तो कट करके इसको भी हम दो में डिवाइड कर लेंगे। अब हमारे पास चार कलियाँ हो गई हैं। अब इन चारों कलियों को एक साथ इस तरह से रख लेंगे। तो इस साइड में हमारे दो पाँचे हैं और चार हमारी कलियाँ हैं। अब देखिए पाँचों को यहाँ से ऊपर की तरफ हमने नीचे एक इंच पर मार्क करना है। अब इस वाले मार्क को हमने आगे की तरफ मिलाना होगा, तो यहाँ से एक इंच पर मार्क किया इस तरह से। अब इंची टेप को यहाँ इस तरह से रखेंगे और आगे हमने कोना बनाते हुए यानी तिरछा करके इंची टेप को रखना है और इसको मार्क कर देना है। सो पाँचा हमारा जो है वो एक इंच छोटा होगा।
क्योंकि हमने ये इंची टेप को तिरछा रखा है और कलियों की लेंथ आगे से उतनी ही रहेगी। अब इस तरह से हमारा जो पांचा है वो बत्तीस इंच हो गया है लंबाई में, ये देख सकते हैं आप। तो ये अब बत्तीस इंच हो गया है, बट हमारी जो Salwar है वो छोटी नहीं होगी। इस कट से जो है हमारी Salwar का लुक और ज़्यादा इन्हेंस होगा। आगे से बिल्कुल खड़ी रहेगी Salwar और ये जो इसकी गिदड़ी है यानी ये वाली साइड, ये इसके जो फॉल है, रिंग है, वो और ज़्यादा हो जाएंगे। अब देखिए मेरे साइज़ के अकॉर्डिंग इसका जो क्रॉच है वो थोड़ा भी छोटा है, तो उसको मैं लंबाई में बढ़ा लूँगी। आप अगर छोटा क्रॉच पहनना पसंद करते हैं तो इसकी साढ़े आठ इंच लंबाई है, तो बस इतना ही रहने दीजिए। बट यहाँ से मुझे जो क्रॉच है वो थोड़ा छोटा लग रहा है, जैसे ये साढ़े आठ इंच पर कट कट हुआ तो साढ़े सात इंच पर ये रेडी होगा। ऊपर से ये छः इंच की बेल्ट आएगी तो हमारा ये साढ़े तेरह इंच पर रेडी होगा। तो साढ़े तेरह इंच क्रॉच मुझे कम लग रहा है, इसलिए मैं इसकी लंबाई बढ़ाऊंगी। तो वो कैसे बढ़ाऊंगी देखिए, यहाँ से मैं दस इंच की लेंथ देखूंगी, जहाँ भी आएगा इसको सीधा मार्क कर दूंगी। सो अब ये जो क्रॉच है ये नौ इंच पर तैयार होगा और ऊपर हमारी बेल्ट हो जाएगी, यानी पंद्रह इंच पर हमारे क्रॉच की रेडी लेंथ हो जाएगी। तो आप अपने कंफर्ट के हिसाब से क्रॉच की लंबाई इस तरह से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ से भी फैब्रिक को इक्वल कर देंगे। इसके बाद ये जो बचा हुआ फैब्रिक है इसमें से आप चाहें तो म्यानी बना सकते हैं या फिर आप इसको मोरी यानी पाँचों में बनाने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। बट म्यानी बनाने के लिए मैं जो बेल्ट में से फैब्रिक बचा था साइड से उसका यूज़ करूँगी, क्योंकि म्यानी मुझे थोड़ी सी बड़ी चाहिए। तो इसकी जो लंबाई है वो नौ इंच है। अब इसको हम डबल फोल्ड करने के बाद मैं आपको दिखा देती हूँ। इस तरह से चौड़ाई मैंने पाँच इंच ली है और लंबाई जो है वो नौ इंच है। अब यहाँ से हम इसको तिकोना करके फोल्ड करेंगे, ऐसे करके, और बस कट कर लेना है। नीचे से आधा इंच की गोलाई देंगे पीछे की तरफ, इस तरह से कट करेंगे और ये हमारी म्यानी कट जाएगी। तो बहुत ही आसान है म्यानी कट करना। म्यानी की लंबाई चौड़ाई आप थोड़ा बहुत अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिए। तो लीजिए ये हमारी दो म्यानी कट हो चुकी हैं। अब इन दोनों म्यानी को हम एक ही पार्ट में लगाएंगे। अब चलिए देख लेते हैं इनको सिलना कैसे है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ, ये हमारी चार कलियाँ हैं और दो पाँचे। तो इसमें से एक पाँचा हम हटा देंगे और दो कलियाँ हटा देंगे। अब ये वाला जो है ये मैं आपको सिलकर बताऊंगी, दूसरा भी इसी तरह से सिलना होगा। सो दोनों साइड में एक एक कलियाँ आ जाएंगी और सेंटर में हमारा ये पाँचा आ जाएगा। दोनों की रॉन्ग साइड जो है वो ऊपर है तीनों की और राइट साइड नीचे की तरफ है। तो बस इनको इस तरह से पकड़ेंगे और आधा इंच का दबाव लेकर सीधा सीधा सिलना है। तो ये हमारी पाँचा कलियाँ सिल जाएंगी। इसके बाद इसी वाले पार्ट में मैं दोनों म्यानी लगा दूंगी। तो म्यानी आपको एक ही पार्ट में लगानी होगी। तो म्यानी को इस तरह से रखेंगे और यहाँ से पकड़कर सिल देंगे। सिलने के बाद एक सिलाई सीधी तरफ भी लगा देंगे, जिससे हमारी जो म्यानी है वो अच्छे से सिल जाएगी।
एंड दूसरी मयानी हमने इस साइड में लगानी है। तो ध्यान रहे जो मयानी है वो दोनों मयानी एक ही पार्ट में आएंगी इस तरह से। ये देखिए मैंने दोनों मयानी लगा ली है और जो हमारी कलियां हैं पाउचे के साथ वो भी मैंने सिल लिया है। तो दूसरा पार्ट भी ऐसे ही करके रेडी करेंगे, दोनों की सीधी तरफ अंदर रखते हुए अब हमने इसको मयानी के साथ अटैच कर देना है। सो गाइस, सिलाई का इतना तरीका तो आपको समझ ही आ गया होगा क्योंकि ये बिल्कुल सिंपल वाली Salwar का ही तरीका है, बस फ्लेयर इसमें ज़्यादा है। तो देखिए इस तरह से हमारी Salwar सिल चुकी है और ये हमारी बेल्ट है। बेल्ट को भी मैंने जो जॉइंट था वो लगा लिया है। इसके बाद साइड से सिलाई लगाने के बाद मैंने नेफा भी फोल्ड कर लिया है। इस नेफे में हम कमरबंद का यूज़ करेंगे, आप इसमें लास्टिक भी डाल सकते हैं। इसके बाद अब इसको हम फोर फोल्ड कर लेंगे और जो इसकी नेफे वाली खुली साइड है वो मैंने ऊपर रखी है इस तरह से। अब यहाँ से लगभग आधा इंच का मार्क ऊपर की तरफ करेंगे और इसको पीछे की तरफ तिरछा मिला देंगे इस तरह से। अब जो हमने तिरछा मार्क किया है इसको अब हमने कट कर देना है। कट करने के बाद जो हमारी बंद वाली साइड है ये वाली, यहाँ भी हमने नॉचेस लगा लेने हैं इस तरह से। अब इसको यहाँ से पकड़ते हुए सीधा करेंगे तो ये हमारी बेल्ट कुछ इस तरह से रहेगी। फ्रंट वाला जो पार्ट है वो आधा इंच कम रहेगा बेल्ट का। बेल्ट का छोटा वाला जो पार्ट है वो फ्रंट में आएगा, जहाँ पर हम बहुत सारी प्लेट्स बनाएंगे, और जो बराबर है हमारा बेल्ट वो हमारा बैक में आएगा, जहाँ पर हमने सिर्फ दो प्लेट्स बनानी है। सो ये इस तरह से आपको समझ आ गया। अब देखिए ये साइड के हमने जो नॉचेस लगाए हैं ये सिर्फ हमने इसलिए लगाए हैं ताकि हमें पता रहे कि प्लेट्स जो हैं वो हम इसके अंदर अंदर रखेंगे, इससे बाहर ना जाएं और इससे ज़्यादा इसका कोई भी फ़ायदा नहीं है नॉचेस का, सिर्फ हमने एक आइडिया के लिए लगाए हैं। अब प्लेट्स कितनी डालनी है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सेंटर से इस तरफ मैंने नौ इंच पर मार्क किया और दूसरी साइड भी सेंटर से नौ इंच पर मार्क किया। अब फ्रंट में जितनी भी हम प्लेट्स डालेंगे वो इन दोनों मार्क के अंदर अंदर रहेंगी, इनसे ज़्यादा हम नहीं बढ़ाएंगे। तो ये आपको समझ आ गया होगा। जो साइड के हमने नॉचेस लगाए थे, साइड के सेंटर हैं, उस सेंटर से अंदर की तरफ ढाई से तीन इंच हमने मार्क कर लेना है। आपका साइज़ चाहे कितना भी छोटा हो चाहे कितना भी बड़ा। तो यहाँ पर मैंने नौ इंच मार्क किया है, लेकिन जो प्लेट्स हैं वो मैं लगभग कोशिश करूँगी आठ इंच तक आ जाएं। तो आठ से नौ इंच तक जहाँ तक भी हमारी प्लेट्स डाल देंगे।
आएंगी।
अब देखिए नेफे वाली जो साइड है ये फ्रंट की हो गई और ये हमारी बैक की है। बैक में हम सिर्फ दो प्लेट्स डालेंगे, तो लगभग डेढ़ इंच गहरी मैं ये दो प्लेट्स इस तरह से डाल दूँगी। उसके बाद हम ये आगे की प्लेट्स डालेंगे, तो ध्यान रहे हमारी ये प्लेट्स यहाँ तक आएंगी। तो चलिए ये मशीन पर लगा कर देख लेते हैं। तो ये बैक वाली जो प्लेट्स दो थी मैं ये मैं डाल चुकी हूँ। ये देखिए डेढ़ इंच गहरी है दोनों साइड से। अब फ्रंट की प्लेट्स डालने के लिए मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से रखना है। तो यहाँ जो हमने पिन लगाई थी इसको निकाल देंगे अब फ्रंट की जो प्लेट्स की गहराई है वो आप अपने घेरे के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे मैं तीन इंच गहरी ले रही हूँ। अगर आपका जो फैब्रिक का अरज़ है वो ज़्यादा है तो आप चार इंच गहरी ले सकते हैं, बट मैंने आपको अपने फैब्रिक का अरज़ दिखाया वो चवालीस इंच था, तो ज़्यादा गहरा नहीं था। तो तीन इंच की जो लंबाई है वो यहाँ तक आ रही है जहाँ हमारी मशीन की किनारी है। तो यहाँ से मैं आइडिया लेते हुए प्लेट्स बनाना स्टार्ट करूँगी। तो सभी प्लेट्स मैं लगभग तीन इंच की गहरी पर बनाऊँगी। देखिए यहाँ से पकड़ते हुए तो मेरी जो प्लेट्स की गहराई है सबकी बराबर आएगी। तो प्लेट्स अंदर तक जहाँ हमारे पैर हैं मशीन के वहाँ तक मैं लेकर जा रही हूँ और बस हम लगभग पौन इंच सिलाई करेंगे, उसके बाद मशीन को रोक देंगे। Then हम फिर से प्लेट बनाएंगे और सभी प्लेट को इस तरह से सेट करके पौन इंच सिलेंगे। तो ये हमने जब तक करते जाना है जब तक हमारे पाँचे का सेंटर का नॉच ना आ जाए। तो आगे मैं आपको दिखाऊंगी जो हमारे पाँचे का सेंटर का नॉच था उस पर हमने प्लेट्स कैसे बनानी है। कलियों की जो सिलाई है वो आप प्लेट्स में इस तरह से ले लीजिए। तो देखिए यहाँ मैंने अंदर की तरफ ले ली है। इसके बाद ये देखिए दूसरी सिलाई है कली की, ये सेंटर है हमारे पौंचे का, ये वाला, इसी पर हमारे पौंचे की क्रीज बनेगी। तो यहीं से हमने इसको एक इंच डाउन किया था। अब इसी नॉच पर हमने एक प्लेट बनानी है, चाहे हमारी प्लेट कितनी भी छोटी बने। तो आप देख लीजिए ये नॉच पर मैं अंदर लेकर जा रही हूँ और अब हमने इस नॉच के ऊपर प्लेट बनानी है। तो यहाँ एक प्लेट का मुंह आ जाएगा जहाँ पर हमने नॉच लगाया था। अब बाकी जो प्लेट्स हैं वो हम बिल्कुल उसी तरह से डालेंगे जैसे हमने स्टार्टिंग में डाली थी। बस ये जो एक प्लेट है सेंटर की, यानी पौंचे की जो सेंटर की प्लेट है वो हमारी थोड़ी सी छोटी आई है, तो वो कोई बात नहीं, लेकिन जो हमारे पायचे की क्रीज़ है वो परफेक्ट आएगी। यानी Salwar जो है वो आगे से बिल्कुल सीधी रहेगी, खड़ी रहेगी और जो इसकी क्रीज़ है वो बनी रहेगी। तो आगे की जितनी प्लेट्स हैं हम डाल के एंड कर देंगे। अब देखिए यहाँ हम बैक साइड में आ गए हैं, इसको कपड़े को बराबर मिलाते हुए चेक कर लेंगे। अब जितना भी एक्स्ट्रा हमारा फैब्रिक है उसकी लास्ट में प्लेट इस तरह से सेट कर लूँगी। तो ये हमारी लास्ट प्लेट हो गई। अब आगे हमने फिर से आधा इंच का दबाव लेते हुए इसको सी देना है। तो ये वही मार्क है हमारा सेंटर का नॉच। तो देखिए उसके काफ़ी अंदर हमारा जो प्लेट है वो फिनिश हो गई है, हमने इससे आगे नहीं बढ़े हैं। अब यहाँ आकर हमने सिलाई को एंड कर देना है, यानी ये बैक साइड है। तो अब मैं आपको दिखा देती हूँ फ्रंट की जो प्लेट्स हैं वो कुछ इस तरह से आई हैं, ये देख सकते हैं आप। अब दूसरी साइड में भी हमने बिल्कुल इसी तरह से ये प्लेट्स बना लेनी है। तो बस ध्यान रखना है ये जो हमने मार्क किया है नौ इंच का, इसके अंदर अंदर प्लेट्स रहेंगी। प्लेट्स डालने के बाद देखिए यहाँ पर जो हमारी प्लेट्स हैं सेंटर से इस तरफ आठ इंच पर मैंने कंप्लीट की है और इस साइड में भी मैंने आठ इंच पर कंप्लीट की हैं। ये देखिए दोनों साइड की लास्ट प्लेट जो है वो आठ इंच पर आई है, ये देख सकते हैं आप।
अब हमने बेल्ट के ऊपर एक सिलाई करनी है। तो जो जहाँ पर हमने प्लेट्स डाली हैं उसका जो दबाव है वो बेल्ट की तरफ रखना है ऊपर की तरफ, और एक पैर का दबाव लेते हुए ये सिलाई लगा लेनी है। अब मैं आपको दिखाती हूँ जो हमने आ, सेंटर का मार्क पर एक प्लेट बनाई थी। तो ये जो क्रीज़ है ये कुछ इस तरह से बनेगी। जब हम मोरी बनाएंगे और इसकी सिलाई लगा देंगे तो ये सेंटर में आएगा, और जब मोरी हम इस तरह से पकड़ के आयरन करेंगे तो ये क्रीज़ ऑटोमेटिकली बन जाएगी। यानी पौंचे का जो सेंटर है उस पर हमने क्रीज़ ज़रूर बनानी है दोनों साइड में। उम्मीद करूँगी ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। तो ये प्लेट्स डालते हुए मैंने ज़्यादा कोई मेजरमेंट नहीं किया है, सिंपली आपको एक तीन इंच का फॉर्मूला बता दिया था या चार इंच का, उसके अकॉर्डिंग आप उसको फॉलो करते हुए आप प्लेट डालिए, आपकी बिल्कुल परफेक्ट प्लेट्स डलेंगी। तो ये Salwar हमारी इतनी रेडी हो गई है। आगे की तरफ से ये आगे वाला पार्ट आधा इंच छोटा रहेगा, Salwar का क्रॉच हो या फिर प्लाजो का, उसमें बैक साइड से हमें थोड़ा लंबा चाहिए और फ्रंट से हमें छोटा चाहिए होता है। तो यहाँ से मैंने आधा इंच रखा है, आप इसको एक इंच भी रखेंगे ना तब भी परफेक्ट आएगा आपके इस तरह से। और ये प्लेट्स मैंने आपको दिखाई दी हैं। तो टोटल मेरी 16 इंच की लंबाई पर प्लेट्स आई हैं। साइड से हमने ये सेंटर का जो नॉचेस थे तीन तीन इंच हमने इस तरह से रखा है। तो कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा प्लेट्स आप आगे ही रखें, साइड तक ना पहुँचे, इससे आपकी Salwar का जो लुक है वो ज़बरदस्त आएगा। अब हमने मोरी बनानी है। तो मोरी बनाने के लिए फैब्रिक के ऊपर मैंने कैनवास पेस्ट कर ली है। तो कैनवास की जो चौड़ाई है वो मैंने तीन इंच ली है और जो फैब्रिक की चौड़ाई थी वो मैंने चार इंच ली है। तो ज़्यादा फैब्रिक नहीं था मेरे पास, इस तरह से मैंने कैनवास को फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है। अब इसको सेंटर से कट करके दो में डिवाइड कर लेंगे। अब एक मोरी इस तरह से बनाएंगे, देखिए यहाँ इसके ऊपर सीधी तरफ रखना है और यहाँ सिलाई लगाने के बाद रॉन्ग साइड में टर्न कर देंगे। उसके बाद कोई भी अपनी मर्ज़ी का डिज़ाइन बना लेंगे मोरी के ऊपर। तो आप डिज़ाइनर मोरी भी बना सकते हैं, बट मेरा जो फैब्रिक है ये सिंघाई फैब्रिक है, तो ये इसका जो सेल्फ प्रिंट है इसमें ज़्यादा डिज़ाइनिंग दिखेगी नहीं। तो मैंने यहाँ पर सिंपल सा डिज़ाइन बना लिया है दोनों मोरी का, ये देख सकते हैं आप। तैयार होने के बाद मोरी की जो चौड़ाई है वो तीन इंच है। तो यहाँ पर आप मोरी की चौड़ाई ढाई से तीन इंच ले सकते हैं पटियाला Salwar में। अब हमने इसकी इनर वाली सिलाई लगानी है, तो इस तरह से हाफ में फोल्ड कर लेंगे। अब मोरी की चौड़ाई मैंने साढ़े छः इंच ली थी, तो मैं साढ़े छः इंच पर ही मार्क करूँगी। ये देखिए इस तरह से, और ऊपर की तरफ हम साढ़े आठ इंच पर मार्क करेंगे। अब इन दोनों मार्क को हमने तिरछा करके मिलाना है। तो ये जो मोरी की सिलाई है तिरछी आनी चाहिए जब हमारी Salwar का लुक अच्छा रहता है। अब ऊपर की तरफ जब हम जाएंगे तो थोड़ा सा मार्जिन कम करते जाएंगे, यानी पौन इंच में मार्जिन लूँगी। सेम इसी तरह से दूसरी मोरी का भी हमने मार्क कर लेना है।
और यहाँ ऊपर की तरफ थोड़ा सा कम कर देना है। बाकी आगे हम पकड़ के इस तरह से ही सिल देंगे। सो इस तरह से ये हमारी जो Salvar है वो रेडी हो गई है। और ये देख सकते हैं आप, मैंने आयरन कर ली है और जब मैंने आयरन की तो सिंपली ये ऊपर से ही इसको पकड़ा प्लेट को और इसके ऊपर सीधी आयरन कर दी है। फ्रंट से ये Salvar सैंतीस इंच पर रेडी हुई है और बैक से अड़तीस इंच पर, और परफेक्ट इसकी लेंथ आई है। इसके साथ जो मैंने कुर्ती बनाई है, कुर्ती का वीडियो यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं। उम्मीद करूँगी अब तक आपने इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया होगा। Thanks for watching this video.